नमस्कार दोस्तों, फिर से आप लोगों की एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम पांच blade farata fan का दोस्तों फुल riwainding इस वीडियो में आपको करके दिखाने वाले हैं। अगर आपको कुछ भी नहीं आता है, जीरो लेवल से आप सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक है। शुरू से लेकर और लास्ट तक ये वीडियो देखिएगा। बिल्कुल जीरो लेवल से आज के वीडियो में हम आपको फराटे फैन का winding करना आपको सिखाएंगे। दोस्तों मार्केट में आपको बहुत सारे पंखा मिलते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा चलने वाला दोस्तों ये पंखा में से है, सबसे ज़्यादा डिमांडेबल ये पंखा है। तो इस पंखा के आज के वीडियो में हम winding करके आपको दिखाएंगे। दोस्तों ये हम पंखा में से निकाले हुए ये हमारा स्टेटर है। तो किसी भी मोटर को winding करने से पहले दोस्तों उसका हमको winding data पता होना चाहिए और उसका बेसिक इन्फॉर्मेशन, इनर डाया और आउटर डाया और उसका स्टैंपिंग हमको पता होना चाहिए। उसी हिसाब से दोस्तों किसी भी मोटर का winding data उसमें सेट किया जाता है। चलिए दोस्तों इसका पहले सबसे पहले हम बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको बताएंगे, उसके बाद इसका कितना इंची का कॉइल बनाना है और कितना टर्न देना है, अच्छा कैसे इसमें कितना इंची का कॉइल बना करके इसमें कॉइल पिच हमको कैसे डालना है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने के मिलेगा। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त बिताए हम चलते हैं अपने टेबल पर। दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हुए तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब करके बेल घंटी नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर motor winding, fan winding और इलेक्ट्रिक से संबंधित जितने भी motor winding होता है और fan winding रिपेयरिंग से संबंधित हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। आप चैनल सब्सक्राइब करके रखेंगे और बेल घंटी नोटिफिकेशन ऑन करके रखेंगे तो आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं अपने टेबल पर। तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको जो बेसिक इन्फॉर्मेशन बताएंगे दोस्तों वो आप डायरी में या किसी नोटबुक में आप नोट कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा स्टेटर है। तो दोस्तों स्टेटर के सबसे पहले क्या आप हमको जानना जरूरी होता है दोस्तों, ये जो इसका मोटाई है दोस्तों इसको हम स्टैंपिंग बोलते हैं और लेंथ भी बोलते हैं। दोस्तों इसका स्टैंपिंग की हम बात करें तो दोस्तों इसका स्टैंपिंग जो कि हमारा है यहाँ पर पच्चीस एम एम इसका स्टैंपिंग है, यानी कि जो इसका बीच का दूरी है दोस्तों वो हमारा पच्चीस एम एम है। और दोस्तों जो इसका इनर डाया का बात करें तो दोस्तों ये बीच वाला जो रोटर डालता है वो हमारा इनर डाया होता है। तो चलिए दोस्तों इसका इनर डाया की हम बात करें तो दोस्तों इसका इनर डाया हमारा यहाँ पर साठ एम एम है, यानी कि ये बीच वाला दूरी है ये हमारा इनर डाया है। तो दोस्तों इसका इनर डाया हमारा साठ एम एम है। और दोस्तों इसका आउटर डाया का बात करें तो दोस्तों यहाँ से यहाँ तक की दूरी होता है हमारा आउटर डाया। तो चलिए दोस्तों उसको आउटर डाया हम बोलते हैं। तो दोस्तों इसका आउटर डाया की हम बात करें तो दोस्तों इसका आउटर डाया यहाँ पर हमारा एक सौ पाँच एम एम है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी है हमारा एक सौ पाँच एम एम है। तो दोस्तों ये हमारा स्केल है। तो स्केल में हम चलिए आपको समझाने का प्रयास करते हैं। दोस्तों यहाँ से यहाँ तक एक लिखा हुआ है, यहाँ से यहाँ तक हमारा दस एम एम होता है, यहाँ पे दो लिखा है, यहाँ पे हमारा बीस एम एम होता है, और यहाँ पे तीन लिखा हुआ है, यहाँ पे हमारा तीस एम एम होता है। तो इसी हिसाब से दोस्तों यहाँ पे आगे हमारा डिजिट बढ़ता चला जाता है, इसी हिसाब से दोस्तों हमारा एम एम बढ़ता चला जाता है। तो चलिए दोस्तों ये हो गया इसका कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। किसी भी मोटर को winding करने से पहले दोस्तों उसका इनर डाया, आउटर डाया और स्टैंपिंग हमको पता होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसका winding data का, यानी कि इसमें कितना नंबर को वायर डलेगा और कितना इंची का इसका कॉइल बनेगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको winding data इसका बताते हैं, जो कि हम अपने अक्सर डायरी में नोट करके रखते हैं। उसी नोटबुक के डायरी में से winding data दोस्तों हम यूज करते हैं, जो आपके साथ आज के वीडियो में हम आपको शेयर कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों आप लोग वीडियो को ध्यानपूर्वक से देखिएगा, वीडियो थोड़ा लंबी होने वाली है क्योंकि दोस्तों ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में जीरो लेवल से आपको एक एक चीज़ आपको समझाया जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको winding data आपको बताते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पे हम डायरी निकाल लिए हुए। दोस्तों यहाँ पे हमारा नीचे वाला जो ये वाला डाटा है दोस्तों यही हमारा इस पंखे का डाटा है। तो दोस्तों ये अल्युमिनियम डाटा है, यानी कि इस पंखे को winding करेंगे दोस्तों ये हम अल्युमिनियम से winding करेंगे। सबसे ज़्यादा अल्युमिनियम से ही लोकल मार्केट में दोस्तों इस winding होकर के आता है, कंपनी वाले भी ये अल्युमिनियम से winding किया हुआ रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि अल्युमिनियम डाटा है, पाँच blade farata fan winding data यहाँ पे इस नोट किए हुए। और दोस्तों इसका आरपीएम है जो 1440 आरपीएम है। और दोस्तों ये जो मोटर है चार पोल का मोटर है। और दोस्तों इसमें जो टोटल स्लाट है दोस्तों, स्लाट का मतलब होता है जो यहाँ पर जितना भी हमारा हॉल है इस सभी को हम स्लाट बोलते हैं। तो दोस्तों इसमें टोटल स्लाट हमारा चौबीस स्लाट है। तो चलिए दोस्तों अगला हम बात कर लेते हैं। दोस्तों इसमें कैपेसिटर, यानी कि इसमें जो कैपेसिटर यूज में लगता है वो हमारा चार एम एफ डी का कैपेसिटर लगता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पे हम लिखे हुए हैं कैपेसिटर, इसमें चार एम एफ डी का कैपेसिटर लगता है। और दोस्तों इसका लेंथ के बात करें तो यहाँ पे पच्चीस एम एम लिखा हुआ है जैसा कि आपको अभी हम बताए। और I D साठ एम एम, यानी कि हम I D भी इसका बताए हैं। और ओ डी एक सौ पाँच एम एम, ओ डी भी इसका हम स्केल से नाप करके आपको दिखाया है। अब बात कर लेते हैं इसका एस डब्ल्यू जी के बारे में। एस एस डब्ल्यू जी का मतलब होता है दोस्तों जो वायर का मतलब होता है S W G, short code में उसको एस डब्ल्यू जी वायर से हम संबोधित करते हैं। तो दोस्तों इसका एस डब्ल्यू जी यानी तार कितना नंबर के है, तो दोस्तों इसको हम तीस नंबर वायर से इसका रनिंग कॉइल बनाएंगे। और दोस्तों इसमें जो टोटल कॉइल बनेगा रनिंग कॉइल का हमारा चार कॉइल बनेगा। और दोस्तों यहाँ पर जो टर्न डलेगा एक कॉइल में दोस्तों टर्न डलेगा हमारा 160 टर्न डलेगा। और दोस्तों कॉइल पिच रहेगा हमारा यहाँ पर रहेगा एक से चार हमारा रहेगा एक राउंड। और दोस्तों इसका एक से चार एक राउंड कॉइल पिच रहेगा और एक से छः दो राउंड, यानी एक से चार का मतलब क्या होता है, चलिए दोस्तों आपको हम यहाँ पे बताने का प्रयास करते हैं। यहाँ से एक से चार का मतलब यहाँ से काउंट करेंगे तो एक दो तीन चार, तो दोस्तों एक से चार ये हमारा कॉइल पिच हो गया। तो इस कॉइल पिच में हमको एक राउंड डालना है जो मला हमारा बनेगा, यानी बीच में हमारा दो स्लॉट खाली छूटेगा। और एक से छः का मतलब होता है बीच में हमारा चार स्लॉट खाली छूटेगा और इस तरफ और उस, उस तरफ दोस्तों यहाँ से काउंट करेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः, यानी ये हो गया हमारा एक से छः। तो इसमें जो हमारा माला डाला गया वो हमारा दो राउंड डलेगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आपको इसका कॉइल पिच आपको हम बता दिए। और दोस्तों यहाँ पे बात करें कॉइल डिस्टेंस की, यानी कि इसका जो कॉइल बनेगा वो हमारा कितना इंची का बनेगा, यानी कि दोस्तों इसका कॉइल जो बन, बनेगा गोलाई में हमारा बनेगा साढ़े इक्कीस इंची का गोलाई में बनेगा। दोस्तों आपको यूट्यूब पर बताया जाएगा कि इक्कीस इंची का कॉइल गोलाई में आप बना सकते हैं, लेकिन दोस्तों आप इक्कीस इंची का कॉइल गोलाई में बनाएंगे तो आपको डालने में बहुत ही परेशानी होगा। इसलिए दोस्तों आप थोड़ा कॉइल इक्कीस इंची से थोड़ा आपको बढ़ा करके साढ़े इक्कीस इंची का कॉइल का गोलाई में डिस्टेंस बनाना है। इससे क्या होगा कि आपको कॉइल डालने में थोड़ा भी परेशानी नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम रनिंग कॉइल के बारे में बता दिए। अब बात कर लेते हैं स्टार्टिंग कॉइल के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर स्टार्टिंग कॉइल जो एस डब्ल्यू जी है दोस्तों इसको हमको तीस नंबर से ही winding करना है। आपको बत्तीस नंबर और इकतीस नंबर से भी आपको बताया जाता है winding करने के लिए, लेकिन आप इकतीस नंबर बत्तीस नंबर से winding करते हैं तो आपका पंखा के स्पीड घट जाता है। इसलिए दोस्तों आपको तीस नंबर से ही winding करना है। दोस्तों रनिंग कॉइल का काम है सिर्फ पंखा को नचाते रहना। और स्टार्टिंग कॉइल का काम है, स्टार्टिंग कॉइल का काम है पंखा को स्टार्ट कर देना है स्टार्टिंग में, यानी कि शुरू में पंखा को स्टार्ट कर देता है स्टार्टिंग कॉइल, और रनिंग कॉइल का काम है एनी टाइम उसको नचाते रहना। इसलिए दोस्तों स्टार्टिंग कॉइल में आप तीस नंबर से ही वायर को यूज करना है। और टोटल कॉइल बनेगा, इसमें भी टोटल कॉइल हमारा चार बनेगा। और दोस्तों इसका कॉइल पिच की बात करें तो सेम दोस्तों रनिंग कॉइल की जैसा ही इसका कॉइल पिच है, एक से चार एक राउंड और एक से छः दो राउंड। और कॉइल डिस्टेंस की बात करें तो दोस्तों रनिंग कॉइल से हमको आधे इंची छोटा स्टार्टिंग कॉइल का कॉइल बनाना है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका इक्कीस इंची गोलाई में कॉइल रखना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर winding data आपको इसका हम बता दिए। दोस्तों आप चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपने मोबाइल में यहाँ पर सेव करके रख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों और, और किसी अगर मोटर का winding data चाहिए दोस्तों इस डायरी में हमें बहुत सारे मोटर का winding data लिखा हुआ है, आप पूछ सकते हैं कमेंट के माध्यम से आपको जवाब दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इसका winding data बता दिए, अब चलते हैं इसका कॉइल का हम माला बनाएंगे। तो दोस्तों कॉइल का माला बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे एक बटा दस ये कॉइल winding मशीन है। तो दोस्तों इसी मशीन से दोस्तों हम यहाँ, यहाँ पर कॉइल का माला बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मशीन को हम रिसेट कर लेते हैं। और दोस्तों इसका कॉइल का जो यहाँ से यहाँ तक जो दोस्तों गोलाई में हम सेट किए हुए हमारा साढ़े इक्कीस इंची गोलाई में सेट किए हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो तार लिए हुए वो हमारा तीस नंबर का अल्युमिनियम वायर है। दोस्तों यहाँ पे आप रिला देख सकते हैं कि हमारा तीस नंबर का अल्युमिनियम वायर का ये वाला रिला है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम माला बनाना स्टार्ट करते हैं। टोटल हमको चार माला बनाना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा रनिंग कॉइल का भी एक कॉइल दोस्तों यहाँ पर बना है। दोस्तों टन देख सकते हैं कि इसमें 160 टन दिए है। दोस्तों इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे हमके हमको तीन और कॉइल बनाना है, यानी टोटल इसको हमको चार कॉइल बनाना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम चार कॉइल बना करके इसको कंप्लीट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा रनिंग कॉइल बन चुका है। चलिए दोस्तों इस कॉइल को अब क्या करते हैं कि हम इसमें से उतार लेते हैं। इसके बाद दोस्तों हमको सेम इसी प्रकार से हमको स्टार्टिंग कॉइल भी बना लेना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इस कॉइल को यहाँ पर नट बोल्ट हम खोल दिए और दोस्तों यहाँ पर इस कॉइल को हम यहाँ पर उतार लेते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हमको यहाँ पर अभी रनिंग कॉइल सिर्फ बना है। इसी प्रकार से दोस्तों हमको यहाँ पर स्टार्टिंग कॉइल ही बना लेना है। टर्न हमको दस टन कम देना है, यानी इसमें स्टार्टिंग कॉइल में हमको टर्न देना है एक सौ पचास टन तीस नंबर वायर से। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा स्टार्टिंग कॉइल भी बन चुका है। चलिए दोस्तों इस कॉइल को अब यहाँ पर हम उतार लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा स्टार्टिंग कॉइल बना है, जिस हिसाब से आपको बताया दोस्तों उसी प्रकार से ये कॉइल हमारा बना है, यानी कि ये हमारा बना है इक्कीस इंची इस कॉइल का गोलाई में हमारा डिस्टेंस है। तो चलिए यहाँ पर स्टार्टिंग कॉइल को हम उतार लिए। तो ये हमारा स्टार्टिंग कॉइल रहा।
तो चलिए दोस्तों हम आ गए हुए अपने टेबल पर। दोस्तों यहाँ पे हमारा ये स्टेटर है और दोस्तों इसमें जो हम पेपर लगाए हुए हैं दोस्तों ये हमारा सात नंबर का पीवीसी पेपर इसमें हम इंस्टॉल करके रखे हुए तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा ये वाला है रनिंग कॉइल और ये वाला है स्टार्टिंग कॉइल। तो स्टार्टिंग कॉइल को हम रखेंगे अभी साइड में, अभी सिर्फ हमको रनिंग कॉइल डालना है। दोस्तों सबसे पहले हमारा रनिंग कॉइल इसमें डलता है। और दोस्तों इस स्टेटर को क्या करेंगे कि दोस्तों इस प्रकार की हमको एक टेप ले लेना है। जो दोस्तों ये दस रुपया का टेप आता है, तो इस टेप के ऊपर इस प्रकार से हमको स्टेटर ले लेना है। और दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, हमको चीप पेपर ले लेना है, जो रेडीमेड हमारे पास यहाँ पर पाँच ब्लेड का चीप पेपर है कॉइल में डालने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर हम चीप पेपर ले लिए कॉइल के ऊपर, यानी स्लॉट के ऊपर दोस्तों जो हमें चीप पेपर लगाना होता है इस प्रकार के दोस्तों रेडीमेड चीप पेपर आता है। दोस्तों ये हम चीप पेपर ले लिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे कि सबसे पहले यहाँ पर रनिंग कॉइल लेंगे। और दोस्तों कॉइल को हमको क्या करना है, इस प्रकार से हमको यहाँ पर सीधा कॉइल रखना है। दोस्तों यहाँ पर सीधा कॉइल रखना है, इनर वायर हमारा बाएं साइड में है और आउटर वायर हमारा यहाँ पर दाहिना साइड में है, यानी इस प्रकार से हमको यहाँ पर कॉइल रखना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें से हम एक कॉइल लेंगे जो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर हम बनाए हुए थे। दोस्तों इसमें प्रत्येक कॉइल में दोस्तों एक इनर वायर होता है और एक आउटर वायर होता है। तो दाहिना साइड में हम इसको आउटर वायर बनाएंगे और बायां साइड में इसको हम इनर वायर बनाएंगे। तो दोस्तों चलिए इसको क्या करते हैं, कॉइल को यहाँ पे इसको हम अंदर में यहाँ पर ले लेंगे। और दोस्तों यहाँ पे किसी एक स्लॉट में हमको यहाँ पे कॉइल को इस प्रकार से अंदर में बैठा देना है। और दोस्तों यहाँ पे हमको चीप पेपर इसके ऊपर यहाँ पे इस प्रकार से लगा देना है। दोस्तों यहाँ पे हमारा ये हो गया इनर वायर, तो इसको इस प्रकार से यहाँ पे हम इसको लपेट दिए। अब अब दोस्तों यहाँ पे इसको इस साइड वाला कॉइल क्या करना है, दाहिना साइड वाला दोस्तों बीच में हमको दो स्लॉट खाली छोड़ना है और एक से चार स्लॉट में यहाँ पे दोस्तों हमारा कॉइल को डाल के पेपर यहाँ पे लगा देना है। अब स्टेटर को क्या करना है कि दोस्तों इसको हमको यहाँ पे इस प्रकार से इसको पलट लेना है और इसको यहाँ पे इस प्रकार से हमको खींचना है पीछे की तरफ। अब दोस्तों इसको क्या करना है, इस कॉइल को हमको यहाँ पर इस प्रकार से मोड़ना है और इसके बगल वाले स्लॉट में है इसको यहाँ पे इस प्रकार से थोड़ा थोड़ा करके वायर को यहाँ पे अंदर में डाल देंगे। और ये इस साइड में जो कॉइल है उसको क्या करना है, इसके ऊपर वाले जो स्लॉट है इस स्लॉट में यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके कॉइल को यहाँ पे अंदर में हमको डाल देना है। और दोस्तों जो कॉइल यहाँ पर बचा हुआ है इस कॉइल को मोड़ करके हमको इसी स्लॉट में यहाँ पे फिर से दोबारा डाल देना है। तो दोस्तों ये हमारा एक से छः कॉइल पिच हो जाता है। एक से चार में हमारा एक राउंड ये पड़ा पड़ गया और एक से छः में हमारा यहाँ पे दो राउंड पड़ गया था। दोस्तों इसी फार्मूला से हमारा जितना भी कॉइल डलेगा सब इसी फार्मूला से डलेगा, रनिंग और स्टार्टिंग कॉइल इसी फार्मूला से डलेगा। अब इस कॉइल को क्या करना है, इस प्रकार से हमको मोड़ लेना है, इस प्रकार से हमको मोड़ लेना है। और जो कॉइल को अभी मोड़ करके डाले हैं यहाँ पे इसी स्लॉट में, जो कॉइल अभी यहाँ पर डाले हैं इसी स्लॉट में यहाँ पे हमको क्या करना है, फिर से दोस्तों यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके कॉइल को अंदर में डाल देना है। बहुत ही आसानी से कॉइल हमारा अंदर में चला जाता है, बहुत बहुत जगह रहता है इसके अंदर, यहाँ पे स्पेस रहता है। तो फिर से इसके ऊपर यहाँ पे चीप पेपर लगा देंगे। और ये कॉइल जो बचा हुआ है दोस्तों ये स्लॉट में यहाँ पे कॉइल डाले हुए इसी स्लॉट में इसको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे सभी कॉइल को यहाँ पे अंदर में हमको डाल देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके और आसानी से हमारा कॉइल इसके अंदर में चला जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तो आपका कॉइल अंदर में चला जाएगा। सारा कॉइल एक साथ डालने का प्रयास कीजिएगा तो आपका कॉइल अंदर में नहीं जा पाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा रनिंग कॉइल का कॉइल यहाँ पर डल चुका है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे फिर से क्या करेंगे कि इसको इस प्रकार से यहाँ पर पलट लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आप ध्यानपूर्वक से समझने की कोशिश कीजिएगा। दोस्तों motar wainding कर रहे हैं आप, चाहे पंखा वाइंडिंग करें, आपका कनेक्शन का बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा इनर वायर है, ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड में है और इस कॉइल के यहाँ पे आउटर वायर निकल रहा है। तो यहाँ पर जो इस वायर से हमारा दूसरा कॉइल जो अटैच है वो कॉइल यहाँ पे हम ले लेंगे और इस कॉइल के दोस्तों ये वाला हमारा इनर वायर वायर बन रहा है। तो इसको क्या करना है, हमको इसका आउटर वायर बनाना है, यानी इस कॉइल को हमको इस प्रकार से पलट लेना है और इसको इसके अंदर यहाँ पे डालना है, यानी कि ये वाला कॉइल है हमारा घूम के इस साइड में जाना चाहिए और इनर वायर हमारा यहाँ से बाहर निकलेगा दूसरा कॉइल के। तो चलिए दोस्तों एक कॉइल हमको पलट करके डालना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसके बगल वाले स्लॉट से एक स्लॉट इसको यहाँ पर छोड़ेंगे और उसके बगल वाले स्लॉट में यहाँ पे इसको कॉइल के हमको डाल देना है और उसके ऊपर यहाँ पर हमको चीप पेपर लगा देना है और बीच में फिर से दो स्लॉट खाली छोड़ेंगे और उसके बगल वाले स्लॉट में यहाँ पे इस कॉइल को यहाँ पर हम डाल देंगे और उसके यहाँ पे चीप पेपर लगा देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा ये वाला वायर है, दूसरा वाला, ये हमारा घूम के इस साइड में जा रहा है, इनर वायर हमारा लेफ्ट हैंड साइड से निकल रहा है। तो फिर से दोस्तों इसको यहाँ पे हम घुमा लेंगे, कॉइल को पीछे की तरफ यहाँ पर घिसेंगे और दोस्तों इस कॉइल को क्या करना है कि हमको इस प्रकार से मोड़ना है और इसके बगल वाले स्लॉट में यहाँ पे डाल देना है और फिर से इस कॉइल को आगे वाला कॉइल को क्या करना है, यहाँ पे हमको मोड़ करके इस वाले स्लॉट में यहाँ पे हमको डाल देना है, यानी एक से छः में हमारा कॉइल पिच दो राउंड है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इसको घुमा लिए और दोस्तों ये जो कॉइल हमारा बचा हुआ है इसको फिर से हमको उसी प्रकार से दो बार इसको मोड़ करके इसके अंदर में डाल लेना है। इसको इस प्रकार से मोड़ के इसके अंदर में यहाँ पे डाल लेना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे कि थोड़ा थोड़ा कॉइल को इसके अंदर में यहाँ पे हम डालने के प्रयास करेंगे। तो देख सकते हैं कि हमारा एक साइड में यहाँ पर कॉइल डल चुका है। उसके बाद फिर से इसके ऊपर यहाँ पे हमको चीप पेपर लगा देना है। उसके बाद यहाँ पे हमको फिर से आगे वाला जो इसी स्लॉट में हमको ये वाला कॉइल फिर से यहाँ पे डालना है। तो इसको थोड़ा थोड़ा यहाँ पर पतला करके चला जाएगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि बिना कट किए हम यहाँ पे, तो यहाँ पर दोस्तों हमारा रनिंग कॉइल का दूसरा कॉइल डल चुका है। अब दोस्तों फिर से इसको यहाँ पे हम घुमा लेंगे। अब इसको यहाँ पे फिर से दोस्तों आप कनेक्शन के ऊपर ध्यान रखिएगा। इस कॉइल से हमारा इनर साइड यानी कि लेफ्ट हैंड साइड से निकल रहा है, या, यानी कि राइट हैंड साइड से राइट हैंड साइड में यहाँ पे कनेक्ट हो गया। अब यहाँ पे हमारा लेफ्ट हैंड साइड से ये निकल रहा था। दोस्तों ये वायर से दोस्तों जो कॉइल हमारा अटैच है यहाँ पे वो कॉइल हम लेंगे और ये कॉइल अब हमारा सीधा डलेगा। तो इसका कनेक्शन होता है एक से तीन। तो उसी प्रकार से यहाँ से काउंट करेंगे तो एक दो तीन, तो यहाँ पर तीन आ रहा है तो यहाँ से ये वाला वायर हमारा कनेक्शन होगा। आप कनेक्शन को ध्यानपूर्वक से समझने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे कि इसको ये वाला वायर हमारा इस साइड में बाएं साइड में घूम करके आ गया, आउटर वायर हमारा दाहिना साइड में निकलेगा तीसरा कॉइल के। तो यहाँ पे एक स्लॉट खाली छोड़ेंगे, उसके बगल वाले स्लॉट में यहाँ पे डाल देंगे।
और उसके बाद फिर से इसके ऊपर यहाँ पे हमको चीप पेपर लगा लेना है। फिर से दो स्लॉट बीच में खाली छोड़ेंगे और उसके बाद वाला स्लॉट में यहाँ पर कॉइल को डाल देंगे। तो चलिए दोस्तों अब इसको क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे इसको घुमा लेंगे और इसको यहाँ पे पीछे की तरफ खींच लेंगे। और दोस्तों इसको फिर से इस यहाँ पे क्या करना है कि इस वाले स्लॉट में और इस वाले स्लॉट में यहाँ पे हमको दो बार इस प्रकार से मोड़ करके इस कॉइल को इसमें डाल देना है। यानी कि क्या करना है कि इस कॉइल को हमको दो बार मोड़ करके इसमें अच्छी तरीके से यहाँ पे डाल देना। तो चलिए दोस्तों हमारा एक बार यहाँ पर राउंड चल गया और दूसरा राउंड भी इसको क्या करना है, यहाँ पे हमको मोड़ करके इसको इस प्रकार से इसके अंदर में यहाँ पे हमको डाल देना है। और इसके ऊपर यहाँ पे हम चीप पेपर लगा देंगे। कॉइल जो बच गया हुआ है यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए दोस्तों डाल दिए हम कॉइल। इसके बाद इसके ऊपर यहाँ पे चीप पेपर लगा देना है। अब दोस्तों इसको यहाँ पे हम घुमा लेंगे फिर से। दोस्तों इस कॉइल को हमको नीचे की तरफ यहाँ पे एडजस्ट करते रहना है। अब दोस्तों हमारा रनिंग कॉइल का लास्ट वाला कॉइल यहाँ पर बच गया हुआ है। तो चलिए दोस्तों अब लास्ट वाला कॉइल का हमारा बच हुआ है। दोस्तों ये तीसरा कॉइल से हमारा दाहिना साइड से ये वाला कॉइल निकल कर आ रहा है। तो दोस्तों ये हमारा घूम के चौथा कॉइल का राइट हैंड साइड में जाएगा। चलिए यानी कि ये कॉइल जो है ये हमारा इस प्रकार से डलेगा, इस प्रकार से डलेगा। ये कॉइल घूम घूम के हमारा इस साइड में जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे फिर से एक स्लॉट यहाँ पे हम इसके बगल वाले यहाँ पे एक स्लॉट यहाँ पे हम खाली छोड़ेंगे और उसके बगल वाले स्लॉट में यहाँ पे हम कॉइल को डाल देंगे। और उसके बाद यहाँ पे चीप पेपर है जो हमको यहाँ पे लगा लेना है। फिर से दोस्तों यहाँ पे क्या करना है कि ऊपर से हमको यहाँ पे एक स्लॉट खाली छोड़ेंगे और नीचे से हमारा दो स्लॉट ऑटोमेटिक छूट जाता है। फिर से उसके ऊपर यहाँ पे हम चीप पेपर लगा देंगे और इसको दोस्तों यहाँ पे हमको घुमा लेना है। इस कॉइल के यहाँ पे हम पीछे की तरफ खींचेंगे। चलिए दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार से इसको हम पीछे की तरफ खींचेंगे और इस कॉइल को क्या करना है कि हमको मोड़ कर यहाँ पे स्लॉट बचा हुआ है, यहाँ पे एक स्लॉट बचा हुआ है, तो इस दोनों स्लॉट में यहाँ पे क्या करना है कि हमको मोड़ करके कॉइल को डाल देना है। तो एक राउंड हमारा यहाँ पे कॉइल डल चुका है। अब दोस्तों इसको यहाँ पे हमको क्या करना है, इस कॉइल जो हमारा बच गया है इस कॉइल को हमको पूरा यहाँ पर फोल्ड करना है, यानी कि पूरा हमको बायां साइड में इसको मोड़ करके यहाँ पे जो हमारा स्लॉट बचा हुआ है इस स्लॉट में यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके कॉइल को यहाँ पे अंदर में डाल देंगे, लगा देना है। और दोस्तों यहाँ पे जो कॉइल हमारा बच गया वो हमको इसके अंदर यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके कॉइल को डाल देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे कॉइल हमारा चौथा कॉइल भी डल चुका है, उसके ऊपर यहाँ पे हम चीप पेपर फिर से यहाँ पर हम लगा दिए। तो चलिए दोस्तों इसको यहाँ पे अब क्या करते हैं कि इसको इस प्रकार से हमको कर लेना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा दो वायर अब निकल करके आ रहा है, यानी ये हमारा रनिंग कॉइल का दो वायर है। तो दोस्तों इस कॉइल में हम ज्वाइंट नहीं किए, डायरेक्ट हम कॉइल बनाए हैं, इसलिए दोस्तों ये हमारा बहुत ही अच्छा रहता है। ज्वाइंट करेंगे अगर दोस्तों हम सिंगल सिंगल कॉइल बनाते हैं तो क्या होता है कि हमको यहाँ पर ज्वाइंट करना पड़ता है, लेकिन हम साथ में कॉइल बनाए तो हमको यहाँ पर ज्वाइंट नहीं करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा रनिंग कॉइल डल चुका है, अब इसमें हम स्टार्टिंग कॉइल डालेंगे। दोस्तों स्टार्टिंग कॉइल डालने से पहले एक काम हमको करना पड़ता है कि दोस्तों यहाँ पे जो हमारे शॉर्टिंग के लिए दोस्तों यहाँ पे आप चाहे तो पेपर डाल सकते हैं, आप चाहे तो आप कॉटन टेप यहाँ पर मार सकते हैं इसके आपसी शॉर्टिंग के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों हम कॉटन टेप का उपयोग करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार के यहाँ पे हम कॉटन टेप ले लिए। तो दोस्तों कॉटन टेप क्या करना है कि हमको बैक साइड और फ्रंट साइड दोनों साइड क्या करना है कि इतना बड़ा बड़ा यहाँ पे हमको कटिंग करना है और इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे हमको कॉटन टेप लगा दें। इस प्रकार से देख सकते हैं कि यहाँ पे हम कॉटन टेप लगा रहे हैं। इसी प्रकार से हमको सभी में कॉटन टेप लगा देना है। बैक साइड फ्रंट साइड दोनों साइड में यहाँ पे हमको, अगर कॉटन टेप आपके पास नहीं है तो यहाँ पे आप पेपर भी डाल सकते हैं। एस टी पेपर जो होता है वो पेपर आप चाहे या मिनी मैक्स पेपर आप कटिंग करके इसमें लगा सकते हैं कॉइल डालने के बाद। लेकिन ये क्या होता है कि आप इस प्रकार के ये कॉटन टेप लगा देते हैं तो आपका काम आसानी हो जाता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे सभी में हम कॉटन टेप यहाँ पे लगा लेते हैं। तो यहाँ पे हमें बैक साइड और फ्रंट साइड दोनों साइड हमें अच्छी तरीके से यहाँ पे कॉटन टेप लगा लेना है। चलिए दोस्तों तो यहाँ पे कॉटन टेप हम लगा करके इसको कंप्लीट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा कॉटन टेप अब लग चुका है। अब इसमें क्या करना है कि अब हमको स्टार्टिंग कॉइल डालना था। चलिए दोस्तों हम टेप के ऊपर फिर से यहाँ पर दोस्तों कॉइल का डालिए और एक चीज़ का हमको ध्यान रखेंगे, जिस प्रकार से दोस्तों ये वाला हमारा रनिंग कॉइल का कनेक्शन निकल रहा है उसी तरफ से हम यहाँ पर स्टार्टिंग कॉइल डालेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम स्टार्टिंग कॉइल ले लिए। दोस्तों उसी प्रकार से हमको स्टार्टिंग कॉइल भी यहाँ पर रखना है जिस प्रकार से हम रनिंग कॉइल रखे हुए थे। यहाँ पे जो इनर वायर है वो हमारा लेफ्ट हैंड साइड में रहेगा, आउटर वायर हमारा राइट हैंड साइड में रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे अब एक चीज़ का आपको ध्यान देकर समझने के प्रयास कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम क्या करेंगे, कॉइल डालना स्टार्ट करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यानी कि जो हमारा यहाँ पे रनिंग कॉइल डाला हुआ है इसके जस्ट यहाँ से स्टार्ट करेंगे स्टार्टिंग कॉइल डालना। तो दोस्तों स्टार्टिंग कॉइल हमको किस पे डालना है, जिस पे हम रनिंग कॉइल का एक से चार स्लॉट में एक राउंड डाले उसी के ऊपर हम कॉइल का एक से चार कॉइल पीच इंस्टॉल करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते होंगे कि यहाँ पे जो हमारे एक से छः में यहाँ पे दो राउंड डाला हुआ है, इसके बगल वाला एक सेट के हमारा ये है दो राउंड और एक सेट के हमारा ये है। तो यहाँ पे दोस्तों देखेंगे तो यहाँ पे एक राउंड हमारा पड़ा हुआ है रनिंग कॉइल के। तो इसको क्या करना है कि हमको टेस्टर की मदद से इसको हमको नीचे दबा देना है, इसको टेस्टर की मदद से हमको नीचे दबा देना है और इसी दोनों में हमको स्टार्टिंग कॉइल का एक से चार वाला कॉइल पीच डलेगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे क्या करते हैं, हम स्टार्टिंग कॉइल यहाँ पर ले लिए और स्टार्टिंग कॉइल का इनर वायर हमको हमारा बायां साइड में रहेगा, आउटर वायर हमारा दायां साइड में रहेगा। तो इसको इस प्रकार से पकड़ लेंगे और यहाँ पे जो पेपर अंदर में दबाए है, जो हमारा रनिंग कॉइल डाला हुआ है, इसमें यहाँ पे ये वाला कॉइल हमको डालना है। थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर में यहाँ पे हमको डालना है। तो इस प्रकार से हमारा कॉइल इसके अंदर में चला जाएगा। उसके बाद इसके ऊपर यहाँ पे हमको चीप पेपर लगा देना है और उसके बाद दोस्तों हमको दाहिना साइड में भी हमारा रनिंग कॉइल को जो पहला एक राउंड हमारा डाला हुआ है इस वाले स्लॉट में हमको यहाँ पे कॉइल को डालना है। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर में यहाँ पे कॉइल को अंदर में डाल देना है, छी पेपर लगा देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा छी पेपर लग गया। अब इसको क्या करेंगे कि इसको स्टेटर को इस प्रकार से यहाँ पे हम इसको पलट लें और पलटने के बाद दोस्तों ये वायर है, इस वायर को क्या करेंगे कि इस प्रकार से हम खींचेंगे। और दोस्तों ये वायर है, इसको क्या करना है, हमको एक से छः में दो राउंड डालना है। यानी जो ये स्टार्टिंग कॉइल अभी डाले हैं इसके बगल वाले स्लॉट में यहाँ पर पूरा हमारा खाली है और इसके बगल वाले स्लॉट में यहाँ पर पूरा हमारा खाली है। तो इस दोनों स्लॉट में इस कॉइल को करना है क्या है, हमको दो राउंड इसमें डालना है। तो इस प्रकार से इसको घुमा लेंगे यहाँ पे एक राउंड यहाँ पे इस तरफ में डाल दिए और एक राउंड हमको यहाँ पे ऊपर वाले स्लॉट में यहाँ पे डाल देना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे ऊपर वाले स्लॉट में यहाँ पे डाल दिए एक राउंड। अब इस जो कॉइल हमारा पूरा का पूरा कॉइल बच गया तो पूरा मोड़ करके इसी स्लॉट में हमको इसको डाल देना है। तो चलिए दोस्तों आपको हम दिखा देते हैं, इसी फार्मूला से हमारा सारा स्टार्टिंग कॉइल का वायर डलेगा। तो चलिए दोस्तों इसको यहाँ पे इस प्रकार से पूरा का पूरा यहाँ पे हम घुमा लेंगे, वायर को हमको मोड़ लेना है और इसको क्या करना है, इसको इसी स्लॉट में जो वायर अभी डाले हैं एक से छः स्लॉट में हमको दो राउंड यहाँ पे घुमा करके डालना है। कॉइल डालने के बाद इसके ऊपर यहाँ पे हमको चीप पेपर, यहाँ पे चीप पेपर हम लगा दिए। इसको यहाँ पर नीचे की तरफ इस प्रकार से हमको दबाना है और इस वायर को इसी के अंदर यहाँ पे हमको डाल देना है कॉइल। चलिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके कॉइल को अंदर में हमको डाल देना है, चीप पेपर लगा देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा चीप पेपर लग गया। दोस्तों स्टार्टिंग कॉइल का यहाँ पे हमारा पहला कॉइल डल चुका है, तीन कॉइल अभी अब अभी हमको और डालना है। तो इसको यहाँ पे इस प्रकार से हम फिर से इसको पलट लिए और दोस्तों ये हमारा इनर वायर हो गया। इसको इस प्रकार से हम अभी के लिए यहाँ पर लपेट देंगे। तो अब दोस्तों हमें स्टार्टिंग कॉइल का दूसरा कॉइल डालना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे स्टार्टिंग कॉइल का दूसरा कॉइल यहाँ पे हम ले लेते हैं। अब दोस्तों उसी प्रकार से हमको ये डालना है जिस प्रकार से हम रनिंग कॉइल डाले हैं। तो चलिए दोस्तों हमको कनेक्शन उसी प्रकार से स्टार्टिंग कॉइल का भी होता है। ये हमारा रनिंग कॉइल का आउटर वायर है, तो अगली कॉइल का हमारा आउटर वायर में ये कनेक्ट होगा। तो यानी कि ये कॉइल हमारा इस प्रकार से पलट करके डलेगा, यानी ये कनेक्शन हमारा इस साइड से इस साइड में जाएगा। और यहाँ पे जो रनिंग कॉइल जो डाले हुए पहली वाली कॉइल डाले हुए एक राउंड, उसी में हमारा स्टार्टिंग कॉइल का पहला राउंड पड़ेगा। एक से चार में एक राउंड पड़ता है। ये वाला कॉइल पीछ हमारा इसी के अंदर डलेगा जो हमारा रनिंग कॉइल का एक राउंड डाला हुआ है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इस, इस साइड में कॉइल डाल दिए, इसके ऊपर यहाँ पे हमको चीप पेपर लगा लेना है। तो दोस्तों इस साइड में हमारा चीप पेपर यहाँ पर लग चुका है। अब क्या करना है, इसको यहाँ पे दो स्लॉट बीच में हमारा ऑटोमेटिक खाली छूट जाता है और रनिंग कॉइल का जो पहला राउंड डाला हुआ है उस वाले स्लॉट में यहाँ पे कॉइल को हमको डाल देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे कॉइल को थोड़ा थोड़ा करके आपको अंदर में इस प्रकार से डाल देना है। उसके बाद इसके ऊपर यहाँ पे हमको चीप पेपर है जो हमको यहाँ पे लगा लेना था। चलिए दोस्तों यहाँ पे इसका चीप पेपर भी हम लगा लिए। अब दोस्तों फिर से इसको यहाँ पे हमको घुमा लेना है और इस कॉइल को क्या करना है, हमको दो बार घुमा करके इस वाले स्लॉट में और इस वाले स्लॉट में इस कॉइल को के हमको यहाँ पे दो बार घुमा करके जिस प्रकार से आपको बताते हैं उस प्रकार से इसको दो बार घुमा करके कॉइल को इसके अंदर में यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए दोस्तों इसको दो बार हम घुमा करके कॉइल को अंदर में डाल देते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे कॉइल हमारा यहाँ पे डल चुका है। अब दोस्तों इस स्टेटर को फिर से यहाँ पे हमको पलट लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे दो कॉइल हमारा स्टार्टिंग कॉइल का डल चुका है, दो कॉइल अभी हमको और डालना है। तो इसको इस प्रकार से यहाँ पर सामने से पलट देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ का आप ध्यान दीजिएगा, ये हमारा इनर वायर है, इस कॉइल का हमारा बायां साइड से निकल करके आ रहा है, यानी ये कनेक्शन हमारा घूम के यहाँ पे जाएगा। यहाँ से काउंट करेंगे एक दो तीन, तो ये हमारा फिर से एक से तीन में यहाँ पे कनेक्शन अप्लाई हो जाता है। चलिए दोस्तों यहाँ पे हम रनिंग कॉइल में जो यहाँ पर पेपर उस थोड़ा बाहर की तरफ निकला हुआ है तो उसको टेस्टर की मदद से यहाँ पर हम नीचे की तरफ इसको नीचे की तरफ इसको थोड़ा हम दबा देंगे। तो चलिए दोस्तों अब स्टार्टिंग कॉइल का यहाँ पे हम तीसरा कॉइल ले लिए हुए और दोस्तों ये इनर वायर है, ये हमारा घूम घूम कर यहीं पे रहेगा, यानी कि आउटर वायर में इसका हमारा कनेक्शन नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम स्टार्टिंग कॉइल का तीसरा कॉइल ले लिए। ये वाला वायर है जो दो, दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा यहीं पे ये कनेक्शन हो रहा है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे कि थोड़ा थोड़ा करके इस स्लॉट के अंदर में यहाँ पे हमको कॉइल को, उसके बाद इसके ऊपर यहाँ पे हमको चीप पेपर लगा देना। और दोस्तों इस साइड में जो हमारा वायर है ये देख सकते हैं कि हमारा तीसरा कॉइल का हमारा दाहिना साइड ये वाला वायर निकल रहा है। और रनिंग कॉइल को जो वायर डाला हुआ है उस स्लॉट के पेपर को यहाँ पे हमको अंदर में डाल लेना है। और उस स्लॉट में यहाँ पे क्या करना है कि हमको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे कॉइल को अंदर में डाल देना है, लगा देना है चिप पेपर। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पे स्टेटर को हमको इस प्रकार से पलट लेना है। अब इस कॉइल को यहाँ पे हम खींचेंगे इस तरफ से, यहाँ पे कॉइल को हम खींचेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे कॉइल हमारा इस तरफ से खींच। अब दोस्तों जो कॉइल यहाँ पे बचा हुआ है वो हमको मोड़ करके इसके बगल वाले स्लॉट में हमको डाल देना है। तो चलिए दोस्तों इस साइड में भी यहाँ पे कॉइल को डाल दिए। अब इस कॉइल को क्या करना है कि इस प्रकार से हमको मोड़ना है और इसी स्लॉट में फिर से इस कॉइल को हमको यहाँ पे डाल देना है। तो यानी कि थोड़ा थोड़ा करके इसी स्लॉट में ये कॉइल को हमको फिर से इसके अंदर में यहाँ पे डाल देना है। सभी कॉइल को इसके अंदर में यहाँ पे हमको डाल देना है। तो यहाँ पर इसके अंदर में थोड़ा थोड़ा करके कॉइल को डाल दिए। उसके बाद फिर से यहाँ पे हमको चीप पेपर लेना है और इसके अंदर यहाँ पे हमको चीप पेपर लगा देना है। तो यानी कि ये यहाँ पे स्टार्टिंग कॉइल का हमारा तीसरा कॉइल भी यहाँ पे डल चुका है। तो चलिए दोस्तों इसको यहाँ पे इस प्रकार से फिर से यहाँ पे इसको हम पलट लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हमको स्टार्टिंग कॉइल का लास्ट वाला कॉइल जो बचा हुआ है, चौथा कॉइल, वो वाला कॉइल हमको डालना है। तो उससे पहले यहाँ पे हमको रनिंग कॉइल के ऊपर जो पेपर लगा हुआ है उस पेपर को यहाँ पे अंदर में हम दबा देंगे। अब स्टार्टिंग कॉइल यहाँ पे हम ले लिए। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ का फिर से आप गौर कीजिएगा कि स्टार्टिंग कॉइल का तीसरा कॉइल से यहाँ दाहिना साइड से जो वायर निकल के आ रहा है वो हमारा चौथा कॉइल का दाहिना साइड से कनेक्शन होगा। यानी कि इसको इस प्रकार से यहाँ पे हमको पलट करके डालना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार से इसको हम पलट लिए। ये चौथा कॉइल का वायर है, यहाँ पे घूम करके हमारा इस साइड में जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इस साइड में ये वाला वायर हमारा जा रहा है और यहाँ पे रनिंग कॉइल के ऊपर जो है जो कि हमको यहाँ पे डाल देना है एक राउंड जिसमें डाला हुआ है। चलिए दोस्तों यहाँ पे कॉइल हमारा अंदर में चला गया। उसके बाद फिर से यहाँ पे हम चीप पेपर ले लेंगे, चीप पेपर लगा देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हमें इस साइड में भी यहाँ पे दो स्लॉट बीच में ऑटोमेटिक खाली छूट जाएगा। रनिंग कॉइल का छोटी वाली कॉइल जो डाला हुआ है एक राउंड उस पर यहाँ पे हमको डालना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा कॉइल इसमें भी यहाँ पे डल गया। फिर से यहाँ पे हम चीप पेपर ले लेंगे और उसके ऊपर यहाँ पे हम चीप पेपर हम लगा देंगे। तो चलिए दोस्तों चीप पेपर हमारा लग गया। अब इसको क्या करेंगे कि इसको हम यहाँ पे इस प्रकार से इसको खींचेंगे। अब इस कॉइल को हमको क्या करना है कि इसको दो राउंड मोड़ करके इसके बगल वाला यहाँ पे एक एक, एक, एक स्लॉट हमारा बच जाता है। देख सकते हैं कि इस साइड में हमारा एक स्लॉट बच जाता है और इस साइड में हमारा एक स्लॉट बच जाता है। इसी स्लॉट में हमको ये वाला कॉइल जो हमारा बचा हुआ है कॉइल को हमको दो राउंड घुमा करके इसमें डालना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे इसको यहाँ पे इस साइड में हमारा कॉइल। चलिए दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे कि जो, जो ये वायर बच गया इस वायर को पूरा का पूरा यहाँ पे हम मोड़ देते हैं। इसी स्लॉट में हमको यहाँ पे फिर से थोड़ा थोड़ा करके कॉइल को डाल देना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा कॉइल इसमें डल गया। उसके बाद इसमें यहाँ पे चीप पेपर हमको फिर से यहाँ पे चीप पेपर हमको लगा देना है। अब दोस्तों जो हमारा इस साइड में कॉइल बच गया हुआ है उस कॉइल को उसी स्लॉट में यहाँ पे हमको डाल देना है। चला गया। चलिए दोस्तों चीप पेपर यहाँ पर ले लिए। फिर से दोस्तों इसके ऊपर यहाँ पे हमको चीप पेपर यहाँ पर हम लगा दिए। तो दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से हमारा स्टार्टिंग कॉइल का इंस्टॉलेशन पूरा हो जाता था। चलिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इस कॉइल को अब यहाँ पे क्या करना है, इसको हमको इस प्रकार नीचे की तरफ यहाँ पे हमको दबाना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे इसको हम नीचे नीचे की तरफ यहाँ पर इसको हम दबा दिए। अब दोस्तों इस साइड से हमको क्या करना है, यहाँ पे हमारा लीड निकल रहा है। दोस्तों दो वायर हमारा यहाँ पे स्टार्टिंग कॉइल से निकल रहा है और दो वायर यहाँ पर हम हमारा रनिंग कॉइल से निकल रहा है। चलिए दोस्तों इस वायर सबको अभी यहाँ पे इसमें अंदर में डालेंगे और ये हमारा हो गया बैक साइड और ये हो गया हमारा फ्रंट। चलिए दोस्तों इस तरफ से यहाँ पे क्या करेंगे कि इसको हमको धागे से सिलाई करना है। तो यहाँ पर हमको इस प्रकार से यहाँ पे सुई धागे ले लेना। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पे हम सुई धागा, ये कॉपर वायर के सुई इसको बना रखे हैं और दोस्तों इसको इस प्रकार से हमको धागा लगा लेना है। चलिए दोस्तों अब इसको क्या करेंगे कि यहाँ पे जितने भी हम इस सभी स्लॉट है सभी स्लॉट में हमको इस प्रकार से धागा डाल लेना है और इसको अच्छी तरीके से हमको सिलाई करना है। और दोस्तों इसको अच्छी तरीके से हमको सिलाई करना है। जितना अच्छा आप सिलाई करेंगे उतना अच्छा आपका कॉइल का फिनिशिंग आएगा। तो चलिए दोस्तों सभी को हम क्या करते हैं कि इसको चारों साइड में इसको घुमा करके हम अच्छी तरीके से सिलाई कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमको अच्छी तरीके से यहाँ पे जितने भी सभी स्लॉट है सभी स्लॉट में हमको यहाँ पे धागे डाल करके इसको अच्छी तरीके से सिलाई कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों आप जितना अच्छा सिलाई करेंगे उतना अच्छा आपका कॉइल का फिनिशिंग आएगा। तो चलिए दोस्तों सभी को यहाँ पे हम अच्छी तरीके से इसको घुमा करके धागे से इसको हम सिलाई कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इस साइड में हमारा धागे से सिलाई होकर के कंप्लीट चुका है, यानी कि फ्रंट साइड में हमारा धागे से सिलाई हो चुका है। अब दोस्तों इसको यहाँ पे हमको पलट लेना है। तो पलटने के बाद क्या करना है, इसमें जितना भी हमारा वायर है सभी वायर को हम बाहर इस तरफ से निकाल लेंगे। तो चलिए दोस्तों इस वायर जो हमारा निकल के आ रहा है यहाँ पे टोटल हमारा चार वायर निकल करके आ रहा है। तो चलिए दोस्तों चारों वायर में हमको क्या करना है, यहाँ पे एक नंबर या जीरो नंबर के स्लीव हमको कटिंग कर लेना है, यानी कि इतना बड़ा बड़ा हमको चार स्लीव हमको कटिंग कर लेना है। चारों स्लीव को हमको क्या करना है, इस चारों वायर में हमको डाल देना था। चलिए दोस्तों इस स्लीव को यहाँ पे क्या करते हैं, सभी को अंदर में डाल देते हैं। इस प्रकार से हमको सभी स्लीव को के अंदर में डाल देना। तो इसमें हम यहाँ पे स्लीव डाल दिए। अब इस वायर सबको क्या करना है कि हमको इसके वायर के ऊपर का जो पॉलिश रहता है वायर पॉलिश, इस वायर पॉलिश को हमको यहाँ पे छील करके निकाल लेना है। यानी कि इस प्रकार से आप कटर की मदद से या माचिस की मदद से भी इसको आप जला करके इसके ऊपर का पॉलिश आपको किसी प्रकार से इसके ऊपर का पॉलिश आपको हटा लेना है। यानी कि जितना भी हमारा यहाँ पर चार वायर है, चारों वायर के ऊपर के यहाँ पे हमको पॉलिश सभी को हटा लेना है। वायर के ऊपर को पॉलिश यहाँ पर निकाल लिया। अब दोस्तों यहाँ पे हमको लीड वायर कनेक्शन करना है। तो दोस्तों इसका लीड वायर कनेक्शन करने के लिए यहाँ पे हम तीन कलर का वायर लिए हुए, लाल कलर का वायर लिए हुए और पीला कलर का वायर लिए और ब्लू कलर का वायर। चलिए दोस्तों इसका लीड कनेक्शन करने के लिए हम तीन लीड ही इसका बाहर निकालेंगे। दोस्तों अगर आप चाहें तो चार लीड भी इसका बाहर निकाल सकते हैं, तो उसके लिए आपको बाहर इसका एक कॉमन वायर कैपेसिटर के साथ में कनेक्शन करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे हम इसका कॉमन वायर अंदर में ही बना देंगे तो हमारा तीन लीड ही इसका अंदर से बाहर निकलेगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे तीन लीड बनाने के लिए हमको कॉमन किस वायर को बनाना है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है कि हमको राइट हैंड साइड से यानी दाहिना साइड से रनिंग वायर लेना है और स्टार्टिंग वायर लेना है। तो यहाँ राइट हैंड साइड से एक रनिंग वायर लेंगे और एक यहाँ पे स्टार्टिंग वायर लेंगे। तो इस दोनों को यहाँ पे क्या करेंगे, ये हमारा कॉमन वायर बन जाएगा। और इस दोनों वायर में क्या करेंगे कि इसमें हम और रनिंग वाली लीड है, इसमें हम पीला कलर का वायर कनेक्ट करेंगे और इसमें हम ब्लू कलर का वायर कनेक्ट करेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे क्या करते हैं कि जो हम रनिंग वाली वायर है उसमें पीला कलर का कनेक्शन देंगे और दोस्तों ये हमारा कॉमन वाला वायर है, इसमें हम यहाँ पर लाल कलर का वायर यहाँ पे कनेक्शन करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है कि हमको इस प्रकार से अच्छी तरीके से यहाँ पे हमको ज्वाइंट करना है। इस प्रकार से आप ज्वाइंट यहाँ पे दोस्तों जितना हो सके उतना अच्छी तरीके से यहाँ पे ज्वाइंट आप करने का प्रयास कीजिएगा। तो यहाँ पे हमारा कॉमन वायर में यहाँ पे लाल कलर का वायर कनेक्ट कर दिए और ये हो गया हमारा रनिंग कॉइल। तो रनिंग कॉइल में यहाँ पे हमको पीला कलर का वायर कनेक्ट करना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम रनिंग कॉइल में यहाँ पे पीला कलर का वायर है जो कि यहाँ पे अच्छी तरीके से इसको भी यहाँ पे हम कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे पीला कलर का वायर भी यहाँ पे हम कनेक्ट कर दिए। अब दोस्तों यहाँ पे हमको क्या करना है कि स्टार्टिंग कॉइल में यहाँ पे हमें ब्लू कलर का वायर कनेक्ट करना है। तो इसको भी यहाँ पे हम कनेक्ट कर रहे थे। इसको भी यहाँ पे दोस्तों हमको अच्छी तरीके से यहाँ पे ज्वाइंट करना है। यहाँ पे दोस्तों हमारा ब्लू कलर का वायर भी यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है सभी लीड का। अब यहाँ पे क्या करना है, हमको स्लीव कटिंग कर लेना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम दो नंबर का स्लीव इस प्रकार से इतना बड़ा बड़ा यहाँ पे हम स्लीव कटिंग कर लेंगे और इस इस स्लीव को यहाँ पे क्या करना है, इस वायर में इसको इस प्रकार से इसके ऊपर यहाँ पे हमको चढ़ा देना है, इसके ऊपर यहाँ पे चढ़ा देना है इस प्रकार से। चलिए दोस्तों यहाँ पे हम अब एक कॉमन वायर है, कॉमन वाले वायर पर भी यहाँ पे हम स्लीव चढ़ा देना है। कॉमन वाली पर दोस्तों थोड़ा एक नंबर हमको मोटा स्लीव यहाँ पर चढ़ाना है। तो चलिए दोस्तों अब इसको क्या करना है कि इस लूप वायर के हमको इस प्रकार से इस कॉइल के ऊपर यहाँ पे हमको एडजस्ट करना है। इस प्रकार से हमको एडजस्ट करना है। अब इसको हमको धागे से एक बार सिलाई करना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे फिर से इसको हमको क्या करना है, एक बार धागे से इसको सिलाई कर लेना है। तो यहाँ पे इसको हम बांध दिए और जिस प्रकार से हम यहाँ पे फ्रंट साइड में धागे से सिलाई किए उसी प्रकार से यहाँ पे हमको बैक साइड में एक बार और धागे से यहाँ पे सिलाई करना है। यानी कि जो हमारा यहाँ पे लीड वायर है, लीड वायर के ऊपर हमको धागे से भी यहाँ पर अच्छी तरीके से यहाँ पे सिलाई लेना है। तो ये दोस्तों इस प्रकार से हमको यहाँ सिलाई करना है। अच्छी तरीके से चारों साइड में हमको घुमा करके इसको सिलाई कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा यहाँ पे लगभग देख सकते हैं कि धागे से सिलाई होकर के ये हमारा कंप्लीट होने वाला है। चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा सिलाई कंप्लीट हो गया। इस प्रकार से दोस्तों आप भी अच्छी तरीके से दोस्तों आप धागे से सिलाई करने का प्रयास कीजिएगा, तभी आपका कॉइल का फिनिशिंग अच्छा आएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे आप देख सकते होंगे कि दोस्तों ये हमारा स्टेटर अब यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे यानी कि ये फुल riwainding कंप्लीट हो चुका है। चलिए दोस्तों अब स्टेटर को अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, स्टैंड फैन में इसको लगा करके इसको हम चेक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं कि दोस्तों ये हमारा पंखा है, पांच पत्ती वाला दोस्तों ये पंखा है दोस्तों, इसी का कॉइल यहाँ पर हम भाई winding किए। तो चलिए दोस्तों इस कॉइल को क्या करते हैं, इसमें हम यहाँ पे इसको फिटिंग कर देते हैं, उसके बाद इसको इसको चेक करके इसको हम आपको दिखाएंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे हमारा पंखा फिटिंग हो चुका है, यानी कि इसका स्टेटर भी इसमें लगा दिए और इसका जाली भी कस दिए और ब्लेड भी कस दिए। और यहाँ पे क्या करना है कि इसको हमको कनेक्शन करना है। तो कनेक्शन करने के लिए यहाँ पे जो हमारा कॉइल से जो वायर निकल के आ रहा है, ये हमारा ये हमारा कॉमन वायर है, इसमें हमको कैपेसिटर कनेक्शन नहीं करना है। कैपेसिटर से भी हमको कनेक्शन करना है यहाँ पे ब्लू वाला वायर में और यहाँ पे पीला वाला वायर में हमको कैपेसिटर कनेक्शन करना है। तो चलिए यहाँ पे इसको हम इसके साथ में यहाँ पे कनेक्शन कर देते हैं। और स्टार्टिंग कॉइल का वायर है यहाँ पे जो हमारा ब्लू वाला वायर स्टार्टिंग कॉइल का वायर है, तो इसमें यहाँ पे हमको टेप मार देना है। चलिए हम यहाँ पे इसको टेप मार देते हैं। अब जो हमारा जो 220 वोल्ट लाइन सप्लाई जाएगा वो यहाँ पे हमारा कॉमन वायर पर सप्लाई जाएगा और यहाँ पे हमारा येलो वाला वायर यहाँ पर रनिंग कॉइल पर, इस दोनों वायर पर हमारा 220 वोल्ट लाइन सप्लाई जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हम यहाँ पे इसका जो कवर है इसमें हमारा यहाँ पर वायर लगा हुआ है, इस दोनों वायर के यहाँ पे हम इसको कनेक्ट कर देते हैं इसमें। तो चलिए यहाँ पे इस दोनों वायर में यहाँ पे हम दो वायर है 220 वोल्ट वाला, यहाँ पे इसको वायर पर हम कनेक्ट कर दिए। इसके ऊपर दोस्तों यहाँ पे हमको टेप मार देना। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम इस दोनों वायर को मेन लाइन, ये दोनों वायर है जो कि हमारा मेन लाइन से यहाँ मेन केबल से यहाँ पे कनेक्टेड है, तो इसको यहाँ पे हम वायर को ज्वाइन कर दीजिए। अब इसको यहाँ पे कवर को हमको यहाँ पे फिटिंग कर देना है। तो चलिए दोस्तों फाइनली दोस्तों यहाँ पे पंखा हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे इसका जो मेन लीड है, इस मेन लीड को यहाँ पे दोस्तों हमारा मेन लाइन सप्लाई आया, इसमें इसको लगा करके इसको हम चेक करते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इसको हम लगा दिए, अब इसको यहाँ पे हम चालू करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर पंखा का हमारा बहुत ही अच्छा स्पीड आ रहा है। इसका हवा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दोस्तों इसका हवा बहुत ही ज़बरदस्त आ रहा है, जिस प्रकार से इसका हवा आना चाहिए। देख सकते हैं कि दोस्तों आज के वीडियो में आप सीखे कि पाँच blade farata fan का कॉइल winding किस प्रकार से किया जाता है, आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। अगर आपको और किसी पंखे के ऊपर वाइंडिंग वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट किए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल घंटी नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर motor wainding और पंखा वाइंडिंग और इलेक्ट्रिक से संबंधित रिपेयरिंग हमारे चैनल पर वीडियो आते रहते हैं। चैनल सब्सक्राइब करके रखेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों फिर से मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।